Hello friends, welcome back to SSC smart classes. बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका SSC smart classes में। ये देख लीजिए कुछ important topic CGL 2019 के लिए। तो डायरेक्ट अगर आप गूगल पे कर सकते हैं तो सही है, मैं आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा दूंगा। बहुत अब बेस्ट बुक है, अपडेटेड है। देखिए, the PM street vendor Atma Nirbhar Nidhi, PM SVANidhi, ये लेटेस्ट गवर्नमेंट स्कीम है। Was launched by the Ministry of Housing and Urban Affairs on 1 June 2020 for providing affordable loan to the street vendors to resume their livelihoods that have been adversely affected due to the COVID-19 lockdown. बहुत ही सिंपल, जैसा कि मैं अपनी प्रिपरेशन करवाते वक्त जो डिस्क्रिप्टिव एग्जाम की मैं आपकी प्रिपरेशन करवा रहा हूँ, प्लेलिस्ट में आप चाहे देख लीजिए, काफ़ी सारे ऐसे लेटर सेवेंटी के आलमोस्ट जो है वो टोटल अभी तक ऐसे लेटर मैं आपको करवा चुका हूँ। तो हर एक ऐसे लेटर मैंने आपको तीन बातें जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट बताई हैं। एक तो 80 से पचासी परसेंट जो आपको लिखना है कंटेंट वो पॉजिटिव ही लिखना है, भले वो स्कीम फेल कर गई हो, क्योंकि आप बिल्कुल भी अगेंस्ट नहीं लिख सकते एकदम से टोटली जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स हैं या फिर कुछ भी गवर्नमेंट ने जो प्लानिंग की थी, चाहे वो डीमोनेटाइजेशन हो या फिर कुछ भी हो, तो लॉकडाउन हो चाहे कुछ भी हो, तो आपको उसमें पॉजिटिव चीज़ें दिखानी पड़ेंगी। और दूसरी बात ये है कि ये जो टॉपिक है ये आपको क्रैम नहीं करने हैं, इनको जस्ट रीड करना है। रीड करके आपको एक आइडिया लेना है कि ये योजना, अच्छा अच्छा ये योजना इस तरीके की है, ये कोविड नाइन्टीन से जो एडवर्सली इफेक्ट हुए हैं उन वेंडर्स के लिए है, कब हुई थी, तो उनको अपने शब्दों में लिखना है। इसमें जस्ट आपको एक आइडिया लेना है। मैं ये नहीं कह रहा कि पूरी की पूरी क्रैम करो। और हमेशा जो है वो अभी जैसे एग्ज़ाम होंगे तो आप डिस्क्रिप्टिव की जब करने बैठोगे ना तो बहुत टफ होता है, गलतियाँ निकल जाती हैं उसमें। आप बॉक्सेस फिलअप करते हो तो वही बीच में कुछ ना कुछ मिस्टेक होती रहती है और फिर वो आपके मार्क्स उसमें बहुत ज़्यादा कट जाते हैं। तो भाई लिख के प्रैक्टिस करो जितने ज़्यादा हो सकते हैं। आप वो जो पेजेस हैं उनको मार्केट से जाके वो फ़ोटो स्टेट करवा लीजिए, ठीक है, प्रिंट निकाल के फ़ोटो स्टेट करवा लीजिए और फिर उसकी ये प्रैक्टिस कीजिए। एक बार इसको पढ़िए और फिर पढ़ने के बाद प्रैक्टिस कीजिए। तो देखिए, the scheme would benefit not only the vendors but also the hawkers and people involved in goods and services related to textiles, apparel, artisans product, barber shop, laundry services etcetera in different areas. सिर्फ वेंडर्स के लिए नहीं बल्कि जितने भी ये फेरी वाले हैं या फिर जो भी पर्सन गुड्स एंड सर्विसेज जो कि टेक्सटाइल से, अपैरल से, आर्टिसंस प्रोडक्ट से रिलेटेड है, उन सब के लिए स्कीम जो है वो बेनिफिट देगी। उसके बाद देखिए, the vendors can avail working capital loan of up to 10,000 rupees which is repayable in monthly installment within a year. The loan would be without collateral. Loan जो होगा विदाउट कोलेट्रल होगा, कोलेट्रल फ्री लोन होगा मतलब। The duration of the scheme is until March 2022. On timely or early repayment of the loan, an interest subsidy of 7% uh, percent per annum will be credited to the bank account of beneficiaries through direct benefit transfer on a 6 monthly basis. Next देखिएगा, the scheme provides for the rise of credit limit on timely or early repayment of the loans. That is, if a street vendors repays the installment on time or earlier, he or she can develop his or her, मतलब अगर वो टाइमली, मतलब उसका बिल्कुल सही चल रहा है लोन का जो भुगतान करने का जो उसका तरीका है वो बिल्कुल टाइमली जो है वो लोन का भुगतान कर रहा है, रिपे कर रहा है, तो उसका जो क्रेडिट स्कोर एक बनता है वो अच्छा बनेगा। तो उसके बेसिस पे ना उसको आगे फिर अमाउंट जो है वो बढ़ा दी जाएगी लोन की जो उसको मिलनी थी। तो ही or she can develop his or her credit score that makes him more eligible for higher amount of term loan such as 20,000 rupees, जो कि उनके लिए बहुत बड़ी बात होती है। आगे देखिएगा, the scheme promotes digital transactions through cashback incentives up to an amount of 100 rupees per month. ये जो स्कीम है बेसिकली डिजिटल ट्रांजैक्शंस को भी बहुत प्रमोट करेगा अगर उन्होंने किया थ्रू कैशबैक, कैशबैक के थ्रू उनको इंसेंटिव भी मिल सकता है पर मंथ 100 रुपीज़ का। The scheme <coughs> this scheme targets to benefit over 50 lakh street vendors. Conclusion देखिएगा, <coughs> urban local bodies will play <coughs> a pivotal role in the implementation of the scheme by reaching to them in an efficient manner. The loans through the scheme would help to restart activity for vendors who have been left without any income due to the impact of COVID-19 lockdown. तो बस कंक्लूजन में आपने यही लिखा है कि जो स्कीम इम्प्लीमेंट की गई है उनके लिए बेसिकली एक बहुत ही अच्छा रोल प्ले करेगी, उनको एक सही मुकाम पे पहुंचाने के लिए by reaching to them in an efficient manner. ये जो स्कीम के थ्रू लोन है वो उनकी हेल्प करेगा उनकी एक्टिविटी को रिस्टार्ट करने में। वो जो कोरोना, कोविड नाइन्टीन की वजह, लॉकडाउन की वजह से जो उन पे इम्पैक्ट पड़ा था economic. Despite multiple schemes running for the street vendors, there are various gaps in the implementation and accessibility of various schemes which should be plugged in a timely manner. Hindi में देखिए, हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 1 जून 2020 को प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना को शुरू करने का फैसला लिया गया। इस योजना के अंतर्गत देश के रेहड़ी और सड़क विक्रेताओं को अपना खुद का काम नए सिरे से शुरू करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा दस हज़ार रुपये तक का लोन मुहैया कराया जाएगा। सिंपल है, दस हज़ार का लोन हो गया। कीवर्ड्स ढूंढिए आप इसमें, एक जून 2020 को ये स्कीम इम्प्लीमेंट हुई, ये कीवर्ड है। किसने की? नरेंद्र मोदी जी के द्वारा फैसला लिया गया। फिर उसके बाद किसको मिल रही है रेड़ी और सड़क विक्रेताओं, कितना? दस हज़ार। ये इंपॉर्टेंट लाइन्स थी, ठीक है, इनको अपने शब्दों में आप परो सकते हैं। आगे देखिएगा, इस सब निधि योजना को प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि के नाम से भी जाना जाता है, मतलब एक आत्मनिर्भर उनको बनाना। सरकार द्वारा लिया गया यह ऋण रेहड़ी पटरी वाले एक साल के भीतर किस्त में चुकाना होगा, एक ये इंपॉर्टेंट बात है। आगे देखिएगा, ये तो इंट्रोडक्शन हो गया कि क्या क्या स्कीम के अंदर है, कब कब इंप्लीमेंट हुई थी, किसने इंप्लीमेंट की थी, किसने इसकी प्रोक्लेमेशन की थी। इस स्कीम को सॉरी इस लोन को चुकाने पर समय पर चुकाने वाले स्ट्रीट वेंडर्स को सात फीसद का वार्षिक ब्याज सब्सिडी के तौर पर उनके अकाउंट में सरकार की ओर से ट्रांसफ़र किया जाएगा। अगर कोई समय पर चुका देगा ये लोन तो सात फीसद का जो वार्षिक ब्याज लगना था उनको सब्सिडी के तौर पर उनके अकाउंट में सरकार ट्रांसफ़र कर देगी। देश के जो इच्छुक लाभार्थी इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं वो उन्हें इस <clears throat> योजना के तहत जो है उनको आवेदन करना होगा। स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि के अंतर्गत विभिन्न क्षेत्रों में वेंडर होकर ठेले वाले, <clears throat> रेहड़ी वाले, ठेली फल वाले आदि <clears throat> सहित पचास लाख से अधिक लोगों को योजना से लाभ प्रदान किया जाएगा। पूरे देश में कोरोना वायरस महामारी के कारण पूरे देश में लॉकडाउन कर दिया गया है। <clears throat> इसी वजह से देश के रेहड़ी पटरी वाले और ठेले पर सामान बेचने वाले अपना जीवन यापन करने के लिए काम पर नहीं आ पा रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इस समस्या को देखते हुए केंद्र सरकार ने इस योजना को शुरू करने की घोषणा की है, प्रोक्लेमेशन की है। स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि के अंतर्गत रेहड़ी पटरी वालों को अपना काम दोबारा से शुरू करने के लिए सरकार द्वारा लोन मुहैया कराया गया है। इस योजना के जरिए रेहड़ी पटरी वालों को आत्मनिर्भर और सशक्त बनाया जाएगा और गरीब लोगों की स्थिति में सुधार होगा। तो ये मतलब पूरा एग्जैक्ट मैंने ये नहीं कहा कि आप क्रैम करो, रटो इसको, कीवर्ड्स ढूंढो, कीवर्ड्स सारे आपको मिल ही गए हैं। यही चीज़ तो मैं आपको बार बार बोलता हूँ, देखो आप किस तरीके से लिख रहा है। कंक्लूजन में आप अपना आइडिया डाल सकते हो कि हाँ ये स्कीम उनको बेनिफिट करेगी, सरकार को ये ये जो है वो इसमें थोड़ा सा चेंजेस करके, मतलब अपना सजेशन और इससे क्या क्या फ़र्क पड़ सकता है वो आप कंक्लूजन में डालोगे। इस योजना के अंतर्गत 2 जुलाई 2020 को ऋण देने की प्रक्रिया शुरू होने के बाद राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में एक पॉइंट चौवन लाख से अधिक सड़क विक्रेताओं ने ऋण के लिए आवेदन किया है, जिनमें से अड़तालीस हज़ार से अधिक को इस योजना के तहत जो है वो ऋण स्वीकृत किया जा चुका है।
यह प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए लोगों की क्षमता को बढ़ाने और कोरोना संकट के समय कारोबार को नए सिरे से खड़ा कर आत्मनिर्भर भारत अभियान को गति देंगे। तो ये बहुत ही अच्छा लिखा हुआ था और इस तरह का आप लिख सकते हो। प्रैक्टिस कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा ताकि डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम अब शायद ये एक्सटेंड हो जाए, बट मोस्ट प्रोबेबली अभी तक तो ऐसी कोई न्यूज़ आई नहीं है एक्सटेंड होने की, क्योंकि सब कुछ टाइमली कंडक्ट होगा। लेकिन अगर नहीं होगा तो फिर आप क्या करोगे, आपको प्रैक्टिस तो पहले से ही करनी है। सो, तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।